Asaman Ki Parii, आसमान की परी। एक दिन एक खूबसूरत जगह पर जहां आसमान की बुलंदियां ज़मीन को छूती थीं, वहां एक खूबसूरत परी रहती थी। इस परी का नाम आनीता था। आनीता आसमान की परी थी और वो एक खूबसूरती की मालिक थी जिसकी कोई मौसफत कोई भी दिलचस्पी रखती थी। इसकी अनाखी हर किसी को मुँह ले लेती थी और इसकी हंसी का जादू हर किसी को पगला देता था। आनीता के पास आसमान के रंगों के जादुई लिबास थे जो कभी भी वो चाहती तो पहन लेती। इसके पास आसमान की बिलों से बनी चीज़ें भी थीं जिनकी खिदमत आनीता को बहुत पसंद थी। इसकी सबसे बड़ी दोस्त एक पैगाम के परी थी जिसका नाम लला था। लला भी आसमान की परी थी और इसका काम आसमान की मंजर को संवारना था। एक दिन आनीता ने आसमान की मंजर को देखकर एक खूबसूरत कलाम लिखा जिसमें वो अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती थी। वो पैगाम लला को भेजने का फैसला किया और पैगाम को एक बालों के परी के ज़रिए लला तक पहुंचाया। पैगाम में आनीता ने अपने दिल की गहराइयों से लिखा था, मेरी प्यारी लला, तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो और मैं तुम्हारी दोस्ती की कद्र करती हूँ। मैंने आसमान की मंजर को देखकर तुम्हारी खुशबूदारी की तरह चमकते हुए तारों को देखा। तुम्हारी तरह मैं भी आसमान की परी हूँ और मेरा दिल तुम पर छा गया है। क्या तुम मेरे साथ एक शाम गुजारोगी? तुम्हारी मुलाकात का इंतज़ार रहेगा। मोहब्बत और दोस्ती, आनीता। लैला ने पैगाम पढ़कर बहुत खुशी महसूस की और वो भी आनीता को देखने का ख्वाब देखती थी। वो फ़ौरन पैगाम का जवाब लिखकर एक बालों के परी के साथ भेज दिया। मेरी प्यारी आनीता, तुम्हारा पैगाम मेरे दिल को छुआ और मैं भी तुमसे मिलकर बहुत खुश हूँ। हम एक शाम मीना सकते हैं और मैं बहुत जल्द तुम्हारे पास आने का इरादा करती हूँ। आसमान की मंजर को देखकर तुम्हें देखने का भी मुजाल मिल जाएगा। मोहब्बत और दोस्ती, लैला। आनीता और लैला ने एक खूबसूरत शाम की मंजर का इंतज़ार किया, जबकि आसमान की परियां अपने जादुई लबासों में सजकर तैयार हुईं। शाम के वक्त आनीता और लैला ने आसमान की मंजर के नीचे बैठकर तारों को देखने की कोशिश की। वो तारों की चमक और आसमान की खुशबूदारी से मगरूर थीं। शाम के दरमियान वक्त आसमान के परियों के साथ बहुत खुशी के लम्हे गुजारा। आनीता और लला ने अपनी दोस्ती को मज़ीद मजबूत किया और एक दूसरे की कहानियों को सुना। वो मुजिज़े की बातें करते थे और आसमान की परियों के जादुई लबासों को देखकर हैरानी का सामना किया। आसमान की मंजर को देखने के बाद आनीता और लला ने एक दूसरे को वादे किया कि वो हमेशा एक साथ रहेंगे और आसमान की परियों के साथ अपने दोस्ती को मज़ीद मजबूत करेंगे। इस दिन के बाद आनीता और लला ने अपनी दोस्ती को मज़ीद गहरा बनाया और वो हमेशा एक साथ खुश रहती। उनकी दोस्ती ने इनकी ज़िंदगी को रंगीन बनाया और आसमान की परियों के साथ वो हमेशा खुशियाँ मनाती। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि दोस्ती और मोहब्बत की कीमत उनकी खूबसूरती से नहीं बल्कि उनकी दिल से आती है। आनीता और लला की दोस्ती ने इनकी ज़िंदगी को ममलू किया और उनको आसमान की परियों की बंदोबस्त को संवारने का मौका दिया।
ख़त्म में आसमान की परियों की ये कहानी हमें ये बताती है कि हकीकत में खूबसूरती वो नहीं होती जो हम देखते हैं, बल्कि वो कुछ होती है जो हमें दिल से छूती है। आनीता और लला की दोस्ती ने इस हकीकत को एक खूबसूरत और मुनवी तरीके से ज़ाहिर किया, जो हमें सबके लिए सबक आमोज़ हो सकता है।